कर रहा है पर जमीनी हकीकत इससे कुछ और ही है इससे समुदाय को आज भी शिक्षा और स्वास्त जैसी मूलभूत सुविधाओं को हासिल करने के लिए जूजना पड़ता है आदिवासी भलेई राजनीति के केंदर में आ गए हूँ पर धरातल पर आज भी हासिये पर ही है बीते एक साल में केंदर सरकार ने देश भर में आदिवासी इलाकों में मूलभूत विकास के लिए सबसे अधिक 2,681 करोड रुपए धनराशी आवंटित की है इसके बाद भी परदेश में सुरक्षा और स्वास्त के मामलों में आदिवासी इलाकों की इस्तिती जस्कीतस है हाली में जारी केंदरिय जनजातिय कारे मंत्राले की वर्ष 2021-22 की एनुवल रिपोर्ट के मताबिक मध्य परदेश में बीते एक साल में आदिवासीयों पर एस्ट्रो सिटी के मामलों की संक्या में भी बढ़ोतरी हुई है साल दोजार इक्कीस में आदिवासीयों पर देश भर में अत्याचार के 8802 मामले दर्ज हुए जिसमें सारवाद धिक 2627 केस मद्यप्रदेश के हैं जिसमें बीते साल की तुलना में 9 फीजदी का इजापा हुआ है पक्का मकान पक्का रसोई निसुल करासन आईश्मान भारत स्वास्त की सुविधाएं पड़ाई लिखाई दवाई की चिंता लगातार कर रही है कांग्रेस की डिड़ साल में मद्यप्रदेश की हालत बत्तर हुए हैं लगातार भाजपा इन वरगों के तरफ बुनियादी सुविधाओं को लेकर काम कर रही है सिर्फ आदिवासी समाज परेशान है उसकी ना सुरक्षा का कोई बंदोबस्त है ना शिक्षा का कोई बंदोबस्त है ना उसके स्वास्त की कोई चिंता है ये सरकार सिर्फ इवेंट की सरकार है सिर्फ इवेंट करती है और सिर्फ आदिवासी समाज को ब्रहमित करती है 2774 है वहीं मद्यप्रदेश के आदिवासी इलाकों में स्वास्त को लेकर भी इस्तिती खराब है प्रदेश में 2020 की इस्तिती में आदिवासियों की संक्या एक दश्मलाव 62 करोड से अधिक मानी गई है एक रिपोर्ट के मताबिक आदिवासी अंचल में 1208 उप स्वास्त केंद्र, 499 प्रात्मिक स्वास्त केंद्र, 116 लाक कम्यूनिटी हेल्स सेंटर की कमी है बाद जाहिर है कि आदिवासियों को लेकर राजनीती चाहे जितनी हो पर हकिकत कुछ और ही है आईनेस 247 के लिए भुपाल से प्रिंस गुपता की रिपोर्ट